Welcome again friends and student, myself Mahendra Devanda. हम पढ़ रहे हैं सेल बायोलॉजी। आज सेल बायोलॉजी में हम लोग model of cell membrane oblique plasma membrane के बारे में जानेंगे। यानी सेल मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर को समझाने के लिए जो मॉडल्स अलग-अलग वैज्ञानिकों द्वारा दिए गए उन्हीं को विस्तार से जानेंगे। साथ ही हम सेल मेम्ब्रेन में पाए जाने वाले कंपोनेंट्स को और जानने का प्रयास करेंगे। उससे पूर्व वीडियो में हमने सेल मेम्ब्रेन में पाए जाने वाले कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और लिपिड तीनों कंपोनेंट का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से होता है इसके बारे में जान चुके हैं। शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक सेल दिखाई दे रही है। सेल में आ, आपको जो कवरिंग दिखाई दे रही है, ये जो कवरिंग है इन्हीं के इस इस कवरिंग के बारे में बातचीत करने वाले हैं। ओके, तो इसके शुरुआत में इसके मॉडल दिए गए थे, तो उन्हीं मॉडल्स यानी ये किस तरह की स्ट्रक्चर होती है सेल मेम्ब्रेन, उसी के हम लोग विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले मॉडल ऑफ सेल मेम्ब्रेन में लिपिड मॉडल दिया गया था। Lipid model Charles Arnett Overton द्वारा दिया गया था। Plasma membrane made of lipid in continuous form and in a single layer. इन्होंने ये बताया कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो लिपिड की बनी हुई होती है और एक कंटिन्यूअस, एक ही फॉर्म में पाई जाती है, एक ही रूप में वो पाई जाती है। एक ही रूप का आशय यहाँ पर यह है कि सिर्फ एक ही लेयर वहाँ पर पाई जा रही है। वर्तमान में तो हम जानते हैं कि ये सेल मेम्ब्रेन जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो किस तरह की स्ट्रक्चर है, बाईलेयर है, लिपिड बाईलेयर है और उसके दोनों तरफ प्रोटीन लेयर्स, प्रोटीन का अरेंजमेंट भी किस तरह से पाया जाता है ये हम प्रॉपर जानते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मॉडल दिए गए हैं हम उन्हीं को बारे में जानने का प्रयास कर रहे हैं कि शुरुआत में इसकी वास्तविक वर्तमान की स्थिति कैसे आज आ पाई है। ओके, तो उन्होंने जो ओवरटन ने बताया था कि जो सेल मेम्ब्रेन है वो कंटिन्यूस फॉर्म है और सिंगल लेयर के रूप में पाई जाती है। As because transport transport and absorption of organic solvent is move faster as compare to water soluble substances. Okay, इन्होंने ये कहा था कि जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स होते हैं या हम कहें कि जो नॉन पोलर कंपोनेंट हैं वो इस लिपिड, इस लेयर से वो आसानी से क्रॉस कर जाते हैं। इनका ट्रांसपोर्ट एक स्थान से दूसरी दूसरे जगह आराम से वो ईजिली आ जा सकते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि जो सेल, जो सेल मेम्ब्रेन है वो कोलेस्ट्रॉल, लेसिथिन और फैटी एसिड से मिलकर बनी होती है। उन्होंने इस तरह के स्ट्रक्चर का मॉडल दिया गया था। आपको पता है कि ये इसमें किसी तरह की कई प्रकार की खामियां दी, क्योंकि इसमें प्रोटीन के स्ट्रक्चर के बारे में, प्रोटीन कंपोनेंट के बारे में नहीं इधर बताया गया। किस तरह से जो पोलर मॉलिक्यूल्स हैं उनका ट्रांसपोर्ट किस तरह से होता है इसके बारे में भी जानकारी नहीं दी गई थी। ओके, तो इनसे अच्छा मॉडल उन, उसके बाद में एक मॉडल आया जिसको लिपिड लीफलेट मॉडल कहा जाता है, जिसको लिपिड लीफलेट मॉडल को गोर्टर एंड ग्रेंडल द्वारा 1925 में दिया गया था।
इसके अनुसार according to this model cell membrane made by two layers of lipid molecules. इनके अनुसार जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो लिपिड की दो लेयर से मिलकर बनी होती है। In which polar head of phospholipid on outer surface and non polar end. दूसरा जो इसमें जो फॉस्फोलिपिड होता है उसके पास आ, पोलर हेड भी होता है और नॉन पोलर भी हेड भी होता है। कैसे होता है देखो यहाँ पर क्लियरली दिखा हुआ है, ये फॉस्फोलिपिड, उन्होंने ये माना है कि ये फॉस्फोलिपिड है, ये भी फॉस्फोलिपिड है। दो बाई लेयर हो गई, एक बाई लेयर ये और दूसरी लेयर ये, तो टू लेयर्स हो गई। यहाँ पोलर हेड ऑफ लिपिड, ये जो आपको ये जो दिखाई दे रहा है ये इसका पोलर हेड पार्ट है, या हम कहें ये ध्रुवीय पार्ट है, जो कि जैसे एक्वस मीडियम में आराम से ये डिजोल्व हो सकता है। दूसरा जो माध्यम है वो non polar, non polar part है, नॉन पोलर, जिसको यहाँ पर आपको ये स्ट्रक्चर लॉन्ग, ये स्ट्रक्चर आपको जो दिखाई दे रही है जो कि पोलर पार्ट से जुड़ी हुई है, ये इसका नॉन पोलर पार्ट है। यानी उन्होंने यही बताया कि जो मेनली जो लिपिड का जो सेल मेम्ब्रेन है वो फॉस्फोलिपिड से मिलकर बनी होती है, इसलिए इसको नाम दिया गया लिपिड लीफलेट मॉडल दिया गया है। लेकिन इसमें भी उन्होंने प्रोटीन कंपोनेंट्स को या कार्बोहाइड्रेट किस तरह से अरेंज होता है, इसके अलावा आयनों का ट्रांसपोर्ट किस तरह से होता है, मैक्रोमोलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट किस तरह से होगा, इन सब के बारे में समझा नहीं, नहीं सके हैं। नेक्स्ट मॉडल आया उसके बाद में सैंडविच मॉडल या लैमिलर मॉडल, इसको दिया गया था Danielli and Dawson model. Danielli and Dawson ने दिया था, इसलिए इसको डेनियली एंड डाउसन मॉडल भी कहते हैं। तो इसके तीन नाम हो गए, sandwich, sandwich model, laminar model and Danielli and Dawson model. इसको प्रपोज किया था James Danielli and Hugh Dawson द्वारा 1935 में। इन्होंने ये बताया कि देखो, इन्होंने एक इम्पोर्टेंट अच्छी अच्छी बात ये बताई कि इन्होंने प्रोटीन कंपोनेंट को भी बताया था। इसको विस्तार से समझेंगे, उससे पहले हम लोग इसकी संरचना देख लेते हैं। इन्होंने बताया कि जो ग्लोबुलर प्रोटीन होती है, ये जो अपना जो लिपिड मॉलिक्यूल है उसके बाहर की तरफ पाया जाता है, ये बाहर की तरफ, जैसे ये अंदर की तरफ पाया जाता है। ओके, यहाँ पर है जो आपको लिपिड मॉलिक्यूल्स के बारे में तो सभी ने बताया, ये लिपिड मॉलिक्यूल्स हैं, ये जितने भी हैं लिपिड मॉलिक्यूल है, इनके दोनों बाहर की तरफ ये क्या होती है, प्रोटीन की लेयर्स पाई जा रही है, जो कि जो प्रोटीन का जो टाइप होता है वो ग्लोबुलर प्रोटीन्स होता है, और उसका जो डायामीटर होता है, उसका जो व्यास होता है वो ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम, बीस एंगस्ट्रॉम बाहर की तरफ पाया जाता है और बीस एंगस्ट्रॉम, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम ही अंदर वाले सरफेस में पाया जा रहा है। इस वाले सरफेस में भी बीस एंगस्ट्रॉम, या हम कहें कि जो ये पार्ट है और ये पार्ट है, ये बीस एंगस्ट्रॉम है और ये पार्ट भी बीस एंगस्ट्रॉम इसका पार्ट बनाते हैं। ओके, जो लिपिड का कंपोनेंट है उसमें हाइड्रोफिलिक हेड हो गया, जो कि हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफिलिक जो टेल होता है, सॉरी हाइड्रोफिलिक हेड होता है, वो पोलर रीजन है। पोलर मीन्स उसके पास, उसके पास, अ, आयनिक प्रवृत्ति रहती है, वो, अ, पोलर मॉलिक्यूल्स में आराम से डिजोल्व हो सकता है। लिपिड मॉलिक्यूल के पास में दूसरा जो भाग होता है वो हाइड्रोफोबिक टेल्स के रूप में होता है, ये नॉन पोलर भाग होता है। ऐसे ही हाइड्रोफिलिक हेड दूसरी तरफ भी पाया जाता है। जो लिपिड लेयर का जो डायामीटर होता है वह सेवेंटी फाइव अंगस्ट्रॉन्ग, पचहत्तर अंगस्ट्रॉन्ग इसका डायामीटर होता है। यानी कुल मिला के हम बात करें तो twenty plus seventy five and twenty, इन्होंने कुल मिलाकर ये बताया कि इस तरह इसकी लगभग लगभग, अ, सौ अंगस्ट्रॉन्ग इसकी डायामीटर होता है सेल मेम्ब्रेन का। इन्होंने और क्या बताया उसके बारे में जानते हैं। According to this the cell, the sorry plasma layer made by three layers. जो, अ, प्लाज्मा लेयर होती है वो तीन लेयरों में पाई जाती है। कैसे हो गई तीन लेयर? एक हो गई protein layer, uh, every side of protein layer twenty angstrom. उन्होंने बताया कि दोनों तरफ तो बीस अंगस्ट्रॉन्ग, बीस बीस अंगस्ट्रॉन्ग की, अ, अपने पास, अ, ये जो प्रोटीन का पार्ट है वो हो गया। और इसके अलावा जो फॉस्फोलिपिड होता है वो बाईलेयर के रूप में, यानी जो बीच में पाई जा रही है वो थर्टी फाइव अंगस्ट्रॉन्ग, यानी इनको मिला के लगभग लगभग, अ, ट्वेंटी ये, ट्वेंटी अंदर की साइड में और थर्टी फाइव ये है, यानी लगभग सेवेंटी फाइव अंगस्ट्रॉन्ग की ये इस तरह की स्ट्रक्चर होती है। यानी जैसे, अ, ये है सेल मेम्ब्रेन, ओके, इसको अज्यूम करके चलते हैं, ये सेल मेम्ब्रेन है, इसमें बाहर की तरफ प्रोटीन, फिर लिपिड, फिर लिपिड और फिर अंदर की तरफ प्रोटीन पाई जाती है। इस तरह उनका अरेंजमेंट पाया जाता है, जिसको P protein, L lipid, N lipid and protein structure, इस तरह इनका अरेंजमेंट होता है। Okay, next, protein layer made two layer. Protein की जो लेयर है वो दो लेयरों में पाई जाती है, बोथ सरफेस साइड, दोनों तरफ, वो चाहे बाहर सेल के बाहर की बाहर वाली तरफ है या सेल के इनसाइड की तरफ, दोनों तरफ प्रोटीन की लेयर पाई जाती है। And lipid bimolecular layer of phospholipid, जो लिपिड बाइमोलिकुलर्स की जो पाई जाती है वो मेनली फॉस्फोलिपिड से मिलकर बनी हुई होती है। लिपिड मॉलिक्यूल्स को, lipid molecules called amphipathic lipid molecules होते हैं, वो एम्फीपैथिक नेचर के होते हैं, यानी जिनको कहें कि उनके पास पोलर एंड नॉन पोलर दोनों भाग पाए जाते हैं। जिसको हमने बताया कि जो हेड पार्ट है वो पोलर रीजन है, टेल पार्ट है वो नॉन पोलर रीजन है।
Because it's have two type part, one is hydrophilic that is head part and hydrophobic that is tail part. Okay, next hydrophilic and attach with hydrogen and ionic bond and hydrophobic and attach with van der Waals forces. जो हाइड्रोफिलिक पार्ट है वो जिस प्रोटीन के साथ जुड़ा रहेगा उसके साथ या कार्बोहाइड्रेट के साथ जुड़ा रहेगा, वो या तो हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ जुड़ा रहेगा या आयोनिक बॉन्ड के साथ में जुड़ा रहेगा। ये हाइड्रोजन बॉन्ड हो सकता है या आयोनिक बॉन्ड। अगर वो हाइड्रोफोबिक रीजन के साथ जुड़ता है तो वो वहाँ पर वांडरवाल फोर्स उसको मजबूती प्रदान करते हैं, उनको आपस में जोड़ने का काम करते हैं। Pores cover protein, cover by protein and provide water soluble surface. जो अब जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें बीच में पोर्स पाए जाते हैं और वो पोर्स प्रोटीन के द्वारा कवर्ड रहते हैं और वो वाटर सोल्यूबल सरफेस का फॉर्मेशन करते हैं। Lipid molecules provide surface for hydrophobic molecules. Lipid molecule से हमें ये समझना चाहिए क्योंकि आ, कि वो हाइड्रोफोबिक मॉलिक्यूल्स हैं, उनको ईजिली अपने से पास आउट होने देते हैं, उसको आराम से एक, एक, एक तरफ से दूसरी तरफ उनका ट्रांसपोर्ट ईजिली कर देते हैं। ओके, ये इन्होंने बताया था। लेकिन इसमें भी कुछ कमियां रही। कमियां क्या रही इसमें, उन्होंने प्रॉपर तरीके से और दूसरे मॉलिक्यूल्स हैं उनको ये नहीं बताया। प्रोटीन का जो अरेंजमेंट है आज हम जानते हैं कि वो मोज़ेक फॉर्म में अरेंजमेंट होता है। इन्होंने बताया कि कंटिन्यूस फॉर्म में पाया जाता है। इनकी ये कुछ कमियां रही थी। ओके, इसके बाद में ये इंपॉर्टेंट मॉडल है यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल्स। इसको रॉबर्टसन ने 1959 में दिया था। 1959 में Roberts, Robertson take pictures of plasma membrane by fixation with osmium tetraoxide. इन्होंने ये बताया, उन्होंने क्या किया कि जो उन्होंने ओस्मियम टेट्राऑक्साइड को लेकर इस सेल मेम्ब्रेन को फिक्स करके उसकी स्टडी की और उन्होंने बताया कि जो थिक सेल मेम, सेल मेम्ब्रेन की जो थिकनेस होती है वो 75 टू 100 अंगस्ट्रॉम होती है। ओके, इन्होंने भी जो सेम डेनियल एंड डाउसन ने जो मॉडल बताया था लगभग लगभग उन्हीं के जैसा मॉडल है। वही उन्होंने बताया था कि जो फॉस्फोलिपिड से ही मिलकर, मोस्टली फॉस्फोलिपिड से ही मिलकर बनी होती है, 75 अंगस्ट्रॉम पूरा मिलकर फॉर्मेशन करती है। इसमें भी प्रोटीन पाई जाती है, लेकिन यहाँ पर डिफरेंस ये होता है कि यहाँ पर ग्लोबुलर प्रोटीन नहीं होके यहाँ पर फाइब्रस प्रोटीन पाई जाती है। जो प्रोटीन का जो टाइप है वो फाइब्रस है, जबकि डेनियल एंड डावसन ने बताया था कि वो ग्लोबुलर प्रोटीन है। वही हाइड्रोफिलिक हेड पार्ट पाया जाता है जो कि पोलर रीजन बनाता है। हाइड्रोफोबिक टेल्स है वो नॉन पोलर भाग बनाता है, हाइड्रोफिलिक हेड पोलर रीजन बनाता है। ये आउटर सरफेस है, ये इनर सरफेस, दोनों तरफ फाइब्रस प्रोटीन पाई जा रही है। ये बताया था रॉबर्टसन द्वारा 1959 में। ओके, इन्होंने थिकनेस को भी थोड़ा सा बताया कि ये 75 टू 100 एंगस्ट्रॉम भी इसकी डायामीटर हो सकता है, यानी ये जो डायामीटर है इसके बारे में बातचीत हो रही है कि ये डायामीटर पिछहत्तर से 100 एंगस्ट्रॉम तक पाया हो सकता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करें माइसेलर मॉडल के बारे में। माइसेलर मॉडल जैसे कि हम जानते हैं कि एक माइसेल थ्योरी होती है, उसमें जो हाइड्रोफोबिक जो टेल रीजन होते हैं वो बीच में होते हैं और हाइड्रोफिलिक जो रीजन होते हैं वो बाहर की तरफ पाए जाते हैं। जैसे यहाँ पर एक मिसेल, ये मिसेल स्ट्रक्चर है, ये जो भाग आपको ब्लैक डॉट में दिखाई दे रहे हैं, ये जो भाग है बाहर की तरफ, ये ये हैं हाइड्रोफिलिक रीजन इसके बारे में, क्योंकि ये पानी के साथ में घुल सकते, मिल सकते हैं आराम से, उनसे इंटरेक्ट कर सकते हैं। लेकिन जो अंदर वाले जो भाग हैं, जो लिपिड के टेल पार्ट हैं, जैसे ये भाग है, ये जो टेल आपको छोटे-छोटे दिखाई दे रहे हैं, ये जो टेल हैं वो हाइड्रोफोबिक नेचर के होते हैं। तो हाइड्रोफोबिक हाइड्रोफोबिक नेचर आपस में माइस मिलकर माइसेल का फॉर्मेशन करते हैं, इसलिए इसको माइसेलर मॉडल नाम दिया गया है, क्योंकि इसमें मिसेल जैसी स्ट्रक्चर बनती है। लेकिन ये मॉडल जो दिया गया था वो हाइलेर एंड हॉफमान द्वारा दिया गया था। इसकी आपको पता है कि ये वैलिडेट नहीं है क्योंकि इनमें बहुत सारी कमियां थी। इन्होंने प्रोटीन का अरेंजमेंट ठीक ये बताया गया था कि प्रोटीन चारों तरफ से इस माइसेल मॉलिक्यूल्स को कवर कर कवर करके रखती है। इन्होंने ये भी फोकस किया था जो फॉस्फोलिपिड है वो सॉरी जो लिपिड मॉलिक्यूल है मेनली फॉस्फोलिपिड के फॉर्म में ही पाया जाता है, लेकिन इस मॉडल को भी मान्यता नहीं मिली। नहीं मिलने का रीज़न वही है, इसमें पूरी तरह से हम मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट नहीं एक्सप्लेन कर सकते हैं कि कैसे मॉलिक्यूल एक तरफ से दूसरी तरफ में मूव करते हैं। ओके, इस तरह से ये मॉडल भी आ, पूरी तरह से सफल नहीं रहा। इसके बाद में सबसे इम्पोर्टेंट जो आज भी मान्यता है Fluid Mosaic model, ये सिंगर एंड निकोलसन द्वारा 1972 में दिया गया था। मोस्ट एक्सेप्टेबल मॉडल, ये सबसे ज़्यादा मान्य मॉडल है अब तक के जितने भी मॉडल दिए गए हैं उनमें। इसको also called gulab jamun model, इसको गुलाब जामुन मॉडल भी कहा गया है। क्यों कहा गया है? देखो गुलाब जामुन जैसे उसकी चाशनी में गुलाब जामुन जब हम किसी चीनी की चाशनी में जब गुलाब जामुन डालते हैं तो वो फ्लोट करते हैं। फ्लोट मतलब ऊपर तैरते रहते हैं। तो वो ऐसा नहीं है कि वो एक पूरी लेयर का फॉर्मेशन करते हैं, नहीं, वो बीच बीच में उसमें धसे हुए रहते हैं, बीच बीच में पाए जाते हैं। बीच बीच में कहीं कहीं लिपिड भी डायरेक्टली दिखाई देती है, यानी उसकी चाशनी भी दिखाई दे रही है, कहीं जामुन दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से इसमें भी ये बताया गया है जो प्रोटीन मॉलिक्यूल्स है वो गुलाब जामुन की तरह है और जो चाशनी है वो लिपिड मॉलिक्यूल की तरह एक्ट करती है। कैसे? ओके, इसको समझते हैं। जैसे ये ऐसे मान के चलो ये ये जो चाशनी है और इसमें जो प्रोटीन का जो अरेंजमेंट होगा, ओके, इनमें मान के चलते हैं ये गुलाब जामुन है, ये गुलाब जामुन है, ये गुलाब जामुन है, ये गुलाब जामुन है। तो इनके जो बीच में जो स्पेस बच गया यहाँ पर, यहाँ पर लिपिड होगा यानी चाशनी होगी, और ये बीच बीच में यहाँ पर गुलाब जामुन है यानी इसको कहें प्रोटीन पार्ट है। इजीली, बहुत इजी है। या हम इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि जैसे कि एक महासागर में, समुद्र में या पानी में बर्फ़ के टुकड़े हुए, बर्फ़ के टुकड़े डूबते नहीं हैं, वो तैरते रहते हैं, आइस के क्यूब्स तैरते रहते हैं। इस, इसमें जो आइस पार्ट है उसको प्रोटीन के इक्विवेलेंट माना गया है, और जो पानी है यानी जिसको हम समुद्र का नाम दे सकते हैं या कोई भी पानी है, वो जो भाग है जो लिक्विड मीडियम में है वो लिपिड के रूप में एक्ट करता है, यानी लिपिड के समान उसको माना गया है। ओके, प्रोटीन, इसमें जो protein scattered in between phospholipid bilayer, इसमें जो प्रोटीन होता है वो फॉस्फोलिपिड की बाईलेयर में बिखरा हुआ पाया जाता है, अलग-अलग जगह पर व्यवस्थित होता है। Protein iceberg in a sea of phospholipid, yes, इसको ये माना गया है फॉस्फोलिपिड को तो समुद्र के समान, फॉस्फोलिपिड जो मेन लिपिड कंपोनेंट है उसको समुद्र के समान, जबकि जो, जो आइस है, बर्फ़ के जो बड़े-बड़े टुकड़े हैं उनको प्रोटीन के समान माना गया। According to this model the semi fluid nature of lipid enables lateral movement of protein, proteins within bilayer. इसमें यह बताया गया है कि जो लिपिड का जो semi lipid nature of lipid, lipid के पूरी तरह से लिक्विड फॉर्म में नहीं पाया जाता है, वो सेमी लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। लिपिड जो पाया जा रहा है उसमें जो मूवमेंट होता है प्रोटीन्स का वो इजीली हो पाता है। किस वजह से? क्योंकि लिपिड मॉलिक्यूल पूरी तरह से तरल भी नहीं है और पूरी तरह से लिक्विड भी नहीं है, यानी ये प्रोटीन के मूवमेंट को और ख़ुद लिपिड के मूवमेंट को लेटरली मूवमेंट के लिए स्पेस प्रोवाइड करवाता है, और ये खुद बाई लेयर में ही मूवमेंट करेंगे। ऐसा नहीं है कि बाई लेयर को छोड़ के दूसरी जगह सेल के अंदर चले जाएंगे या एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में चले जाएंगे। ऐसा नहीं है, वो उसी लेयर में, क्योंकि उनके पास फोर्स की वजह से वो एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, लेकिन वो उसमें मूव कर सकते हैं, जिसको हमने पिछले वीडियो में कैसे, किस तकनीक के थ्रू हम कौन सा मूवमेंट, लेटरल मूवमेंट कैसे मेज़र कर सकते हैं, ट्रांसवर्स जो मूवमेंट कैसे कर होता है लिपिड मॉलिक्यूल्स का, उसको हम जान चुके हैं। ओके, तो इसमें ये कहने का मतलब ये है कि इसमें प्रोटीन मॉलिक्यूल्स मूव कर सकते हैं एंड लिपिड मॉलिक्यूल्स भी मूव कर सकते हैं लिपिड बाइलेयर में। It's measure as its fluidity, इसको हमने नाम दिया गया है फ्लूडिटी। इसको हम फ्लूडिटी से, उसकी तरलता से मापते हैं। तरलता यानी जितना उस कंपोनेंट पे डिपेंड करेगा कि कितनी तरलता उसमें पाई जा रही है या उसमें मूवमेंट कितना है, लिपिड ले, लेयर में कितना मूवमेंट हो रहा है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं fluid nature of the membrane is important from point of view of function like cell growth, formation of intercellular junction, secretion, endocytosis, cell division, selective permeability. Actually जो फ्लूइड नेचर होता है मेम्ब्रेन्स का, वो इन सभी कार्यों में महत्वपूर्ण होता है, या इन कार्यों को हम उसकी जो फ्लूडिटी है उसके आधार पर इसको समझ सकते हैं। जैसे कि सेल ग्रोथ, अगर कोशिका को ग्रोथ करनी है और जो सेल मेम्ब्रेन की जो बाहर की कवरिंग आवरण है, जैसे सेल, ये जो ये सेल, जैसे मान लीजिए सेल मेम्ब्रेन है, अगर ये बिल्कुल टाइट होती, बिल्कुल मैं तो मतलब ये कहे कि मैं तो नहीं हिलने वाली, अगर ये अपनी जगह से स्टैटिक रहेगी, इसमें मूवमेंट नहीं हो पाएगा, तो क्या इस सेल की ग्रोथ हो पाएगी? नहीं, नहीं हो पाएगी। फॉर्मेशन, इसमें कोई तरह का जंक्शन इससे कोई आके मिल सकेगा? नहीं, कभी नहीं मिल सकेगा। कोई जंक्शन का फॉर्मेशन नहीं हो सकता। ये कुछ सिक्रीट भी नहीं कर सकती। इसमें ना एंडोसाइटोसिस, एंडोसाइटोसिस का मतलब ये कुछ बाहर से अपने अंदर कुछ मटेरियल ले सकती है क्या? नहीं ले सकती। सेल डिवीजन हो सकता है? नहीं हो सकता। सिलेक्टिव परमेबल हो सकता है? नहीं हो सकता। अ, कब नहीं हो सकता? जब ये रिजिड स्ट्रक्चर में पाई जाएगी, बिल्कुल टाइट स्ट्रक्चर में पाई जाएगी। लेकिन वास्तविक कंडीशन में रिजिड सो सेल मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर रिजिड नहीं होती है, यानी वे बहुत ही ये बिल्कुल फ्लूडिटी मतलब, अ, बिल्कुल आराम से इसमें मूवमेंट हो सके, इस तरह ये पाई जाती है। कहने का मतलब होता है जो सेल मेम्ब्रेन है वो फ्लूडिटी नेचर के होते हैं, उसमें, अ, मूवमेंट are easily हो पाते हैं, और इस मूवमेंट इजीली हो पाएंगे इसलिए इनमें सेल ग्रोथ आराम से हो जाती है। दूसरे सेल्स के साथ में सेल जंक्शन आपस में वो जुड़ सकते हैं, सेल के अंदर का मटेरियल सिक्रीट हो सकता है, एंडोसाइटोसिस की प्रोसेस हो जाती है, सेल डिवीजन हो सकता है, और सिलेक्टिवली परमिएबल ये स्ट्रक्चर इस तरह से ये अपने आप को बनाए रखती है।
ओके, ये इसकी खास बात है, ये इन चीज़ों को उससे पहले वाले मॉडलों में ये चीज़ें नहीं प्रॉपर तरीके से समझा गई थी। ओके, ये एनसीईआरटी से ली गई एक फ़ोटो है, ये इसमें मैंने कुछ एडिशन किया है। इस ये बताया गया है fluid mosaic model of plasma membrane. Plasma membrane का Fluid mosaic model को समझाया गया है। शुरुआत करते हैं शुरू से, इसमें कौन-कौन से पार्ट कैसे दिखाई देते हैं इसी के बारे में देख लेते हैं। जो हमारे सबसे पहले हम इसमें लिपिड मॉलिक्यूल है, जो आपको ये बिल्कुल दाने दाने जैसी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये इसके, उम, लिपिड, लिपिड जो फॉस्फोलिपिड है उसके पोलर रीजन है, और नीचे वाली लेयर, अं-, अंदर वाली लेयर में ये आपको मैंने जहाँ लाइन बना रहा हूँ ये पोलर रीजन का, अ, हेड पार्ट है, जो फॉस्फोलिपिड है उसका हेड पार्ट है। ओके, ये तो हो गया उसका हेड पार्ट। दूसरा जो भाग है इसके साथ में आपको ब्लैक लाइनें दिखाई दे रही होगी, यूँ करके ये स्ट्रक्चर यूँ है। ओके, दोनों तरफ से यूँ है। ओके, तो अब इसमें हम देखते हैं कि कुछ और भी स्ट्रक्चर है। ये तो हो गई इसकी फॉस्फोलिपिड के। इसमें जो प्रो, जो कॉर्नर से शुरू करते हैं, ये है शुगर। अब शुगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये शुगर मॉलिक्यूल्स जो जुड़ा हुआ है, ये शुगर मॉलिक्यूल्स है, और ये शुगर जो मॉलिक्यूल है वो एक प्रोटीन के साथ जुड़ा हुआ है, ये एक प्रोटीन है। इसके बाद में हम देखें दूसरा प्रोटीन पार्ट, ये प्रोटीन पूरे अंदर से बाहर तक, बाहर से अंदर तक आ रही है। यहाँ पर ये ट्रांस मेम्ब्रेन की तरह काम कर रही है, और ये इस पूरी जो सेल मेम्ब्रेन है उसमें धसी हुई पाई जा रही है, अंदर की तरफ ये धसी हुई पाई जा रही है। अब अगर, अगर प्रोटीन के साथ, अगर प्रोटीन के साथ में अगर कोई कार्बोहाइड्रेट जुड़ता है, जैसे ये प्रोटीन है और इसके साथ छोटा सा कार्बोहाइड्रेट जुड़ा हुआ है, ये दोनों आपस में मिलकर ग्लाइकोप्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं। Glycoprotein carbohydrate source plus protein source, दोनों मिलकर ग्लाइकोप्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं। ये हमें ध्यान रखना है, ग्लाइकोप्रोटीन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब हम ब्लड की अलग-अलग प्रकार के एंटीजन्स के बारे में, एंटीबॉडीज़ के बारे में पढ़ते हैं, तब हमारे पास ग्लाइकोजन एक इम्पोर्टेंट फैक्टर हो जाता है। इसके अलावा जो प्रोटीन का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, इसको हमने पहले जाना था कि इसकी स्ट्रक्चर में किस तरह, सेल मेम्ब्रेन में किस तरह से प्रोटीन का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। एक हमने पढ़ा था पेरिफेरी की तरफ प्रोटीन पाया जाता है और दूसरा पाया जाता है इंटीग्रल प्रोटीन, जो सेल मेम्ब्रेन में अंदर की तरफ धसा हुआ पाया जाता है। यहाँ पर देखो ये पेरिफेरल प्रोटीन है क्योंकि ये पूरी तरह से नहीं धसा हुआ है, ये सिर्फ इतना ही थोड़ा सा ही धसा हुआ है, ये पेरिफेरल प्रोटीन है। ये है इंटीग्रल प्रोटीन।
क्योंकि ये आर पार उसको आर पार क्रॉस कर, सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके रखता है। ये सेल की आउटर साइड मान के चलते हैं और ये सेल की अंदर की साइड है। ये कुछ स्टेबल प्रोटीन भी पाए जाते हैं जो ज़्यादा मूवमेंट नहीं करते हैं because क्योंकि वो उसके साथ में कुछ आयोनिक इंटरेक्शन की वजह से। ये है लिपिड बाई लेयर, दो लेयर पे पाई जाती है, एक लेयर ऊपर की और एक लेयर नीचे वाली, तो इसको लिपिड बाई लेयर नाम देते हैं। बहुत ही सिंपल है। ग्लाइकोप्रोटीन, देखो इसमें भी आराम से, जब कार्बोहाइड्रेट कंपोनेंट लिपिड मॉलिक्यूल के साथ में अटैच होता है तो ग्लाइकोप्रोटीन का फॉर्म, ग्लाइकोलिपिड का फॉर्मेशन करता है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट और रह गया हमारा कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल जो इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने का काम करता है। ये बीच बीच में आपको येलोइश जो कलर दिखाई दे रहे हैं, जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर है, येलो कलर के बीच बीच में आपको जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये है कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल जो सेल मेम्ब्रेन को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। ओके, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं सेल रिकॉग्निशन, यानी सेल को कैसे पहचाना जाता है, यानी सेल अपनी आइडेंटिटी यानी अपनी पहचान कैसे रखती है। जैसे हम किसी को देख के ये कह देते हैं ये तो वो है, ये तो वो है, किसी पर्सन के बारे में ये तो जिसका नाम भी हम अगर हम देखा है तो हम बता देते हैं। ऐसे ही सेल के पास में भी पर्टिकुलर कुछ मॉलिक्यूल होने की वजह से वो अपनी आइडेंटिटी रखती है। उस आइडेंटिटी में सबसे पहले है हमारे पास मॉलिक्यूल है ग्लाइकोलिपिड एंड दूसरा मॉलिक्यूल है ग्लाइकोप्रोटीन्स। ये दो मॉलिक्यूल्स हैं जो सेल के सरफेस के ऊपर पाए जाते हैं। सेल की जो ये सेल मेम्ब्रेन है इसके बाहर की तरफ इससे जुड़े हुए पाए जाते हैं, जिससे कोशिका की पहचान होती है। यानी कि कोशिका, हर कोशिका में अलग अलग प्रकार के ग्लाइकोलिपिड्स या ग्लाइकोप्रोटीन्स पाए जाते हैं। इस, ये, ये भी इम्पोर्टेंट है कि इनमें से जो ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड में सब ज़्यादा कंपोनेंट ग्लाइकोप्रोटीन पाए जाते हैं, लगभग 90% से भी ज़्यादा पार्ट ग्लाइकोप्रोटीन अपना हिस्सा बनाते हैं। जैसे एग्जांपल है sperm and ova, blood antigens, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, fluidity of cell membrane, cell membrane की तरलता के बारे में। अच्छा, सेल मेम्ब्रेन की तरलता क्या है? तो सेल मेम्ब्रेन में तरलता पाई जाती है, डेफिनेटली पाई जाती है, लेकिन उसमें जो कंपोनेंट्स पाए जाते हैं वो कंपोनेंट्स कम पाए जा रहे हैं या उन कंपोनेंट्स की प्रकृति क्या है, वो कितनी मात्रा में पाए जा रहे हैं, टेम्परेचर क्या होगा, इसके आधार पर इसकी फ्लूडिटी कम और ज़्यादा होती है। ओके, तो इसको देखते हैं। Fluidity of cell membrane is responsible for a normal cell growth and function. Cell membrane की फ्लूडिटी, सेल की नॉर्मल ग्रोथ, उसके फंक्शन, जिसको हमने जैसे एंडोसाइटोसिस हो गया, सिक्रीशन हो गया, इन फंक्शन के लिए फ्लूडिटी रेस्पॉन्सिबल होती है। इनकी वजह से ये फंक्शन आराम से हो पाते हैं एक सेल में। It's depend on temperature and lipid composition. जो फ्लूडिटी है सेल मेम्ब्रेन की, वो सेल के जो सेल का जो टेम्परेचर है, जो आउटर मोस्ट पे जो टेम्परेचर पाया जाता है और सेल मेम्ब्रेन में जो लिपिड कॉम्पोजिशन पाया जा रहा है उस पर डिपेंड करती है। जो लिपिड कॉम्पोजिशन किस तरह का पाया जा रहा है उस पर डिपेंड करती है। जैसे कि fluidity is depend on fatty acid chain length. देखो हमने एक मॉलिक्यूल्स, ये है एक लिपिड मॉलिक्यूल, ये हमने बताया था कि ये था hydrophobic sorry hydrophilic head part, और दो ये चेन पाई जा रही है, ये फैटी एसिड की चेन है, ये दोनों फैटी एसिड की चेन है। इसकी लेंथ कितनी होगी उसके आधार पर उसमें उसकी फ्लूडिटी ज़्यादा होगी या कम होगी। इसको ऐसा समझते हैं कि जैसे कार, क्योंकि फैटी एसिड की चेन कार्बन की चेन से मिलकर बनी होती है, इस तरह ये जैसे हम कहते हैं फोर्टी, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, इस इन कार्बन से मिलकर फैटी एसिड्स इन इस हार्ड है जो हेड पार्ट है उससे जुड़े हुए रहते हैं। तो जितनी बड़ी फैटी एसिड की जो ये कार्बन की जो लेंथ होगी इसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, क्योंकि जब जब कार्बन नंबर बढ़ता है तो कार्बन में ठोस की प्रवृत्ति बढ़ती है। जैसे हम पहले कार्बन को लें तो पहले कार्बन में मेथेन पढ़ते हैं, मेथेन एक गैस फॉर्म में पाया जाता है, फिर इथेन होती है, ब्यूटेन, प्रोपेन जो भी है, उस जैसे जैसे हम कार्बन नंबर बढ़ाते हैं तो उसमें स्टेबिलिटी बढ़ती है, उसकी हम कहें कि उसकी सॉलिड, सॉलिड होने की प्रवृत्ति बढ़ती रहती है। एक तो इस पर डिपेंड हो गया, अगर ये फैटी एसिड की चेन ज़्यादा लंबी होगी तो उसकी फ्लूडिटी कम हो जाएगी। नेक्स्ट करेक्टर लें तो degree of saturation and unsaturation, ये भी इंपॉर्टेंट है। वही फैटी एसिड की जो लेंथ चेन होती है इस तरह पाई जाती है, तो इसमें जो कार्बन से कार्बन आपस में जुड़ते हैं, दो कार्बन सिंगल बॉन्ड से भी जुड़ सकते हैं और डबल बॉन्ड से भी जुड़ सकते हैं। अब जो सिंगल बॉन्ड से जुड़ते हैं, कार्बन कार्बन अगर सिंगल बॉन्ड से आपस में जुड़े रहते हैं तो वो सेचुरेट, सेचुरेटेड फैटी एसिड कहलाते हैं। लेकिन अगर कार्बन कार्बन आपस में डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े जुड़े रहते हैं तो वो अनसेचुरेटेड होते हैं, या डबल बॉन्ड जिसमें पाए जाते हैं वो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड की कैटेगरी में आते हैं। इस पे भी डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा अनसेचुरेशन होगा उसकी फ्लूडिटी बढ़ेगी। ओके, नेक्स्ट करेक्टर लें cholesterol molecule. Cholesterol molecule at high temperature making less fluidity of membrane. Generally normally ये हम मान के चलते हैं, ये ऐसा होता है कि जो कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल होता है वो सेल मेम्ब्रेन को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करवाता है। स्टेबिलिटी मतलब उसको स्थिरता प्रोवाइड करता, पर, कराने का काम करता है। लेकिन यह भी इम्पोर्टेंट है कि at the low temperature it prevents membrane freezing, लेकिन कम तापमान पर सेल मेम्ब्रेन जम नहीं जाए, फ्रिज नहीं हो जाए, उससे बचाने का कार्य भी कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल ही करता है। यानी इसके दोनों कितने, इसका कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल का बहुत ही अच्छा फंक्शन है कि अगर, अगर इसको फ्लूडिटी को रोकने का भी काम करता है और जहां सेल मेम्ब्रेन अगर कहीं जमने का टेम्परेचर आ जाए तो उसको जमने से रोकने का भी इसका कार्य होता है। ओके, ये था हमारे मॉडल्स, जिसको अलग-अलग मॉडल को हमने इसमें जाना है। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट मॉडल था Fluid Mosaic model, जो आप लोग ध्यान रखेंगे। सभी को धन्यवाद, thank you.